नीट यूजी 2024 MBBS एडमिशन के लिए स्पेशल राउंड काउंसलिंग का शेड्यूल जारी, रिक्त सीटों पर मिलेगा प्रवेश। दोस्तों बहुत बड़ा बिग अपडेट है, MBBS स्पेशल राउंड होने जा रहा है जिसमें आप भाग ले सकते हैं। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने काउंसलिंग के स्पेशल वैकेंसी राउंड की घोषणा की है जिसमें रिक्त सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा। बहुत बड़ा बिग अपडेट है। इसमें पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया कोटा और पचासी परसेंट स्टेट कोटा की सीटों पर एडमिशन होगा, जो 20 नवंबर से 30 नवंबर 2024 तक चलेगा। और ये जो है बहुत बड़ा बिग अपडेट है। 20 नवंबर यानी 20 नवंबर और 21 नवंबर को आप फीस डिपॉजिट कर सकते हैं। 21 नवंबर से 22 नवंबर यानी 21 नवंबर रात 8 बजे से 22 नवंबर सुबह 8 बजे तक आप चॉइस लॉकिंग करेंगे। फिर 22 को ही अलॉटमेंट प्रोसेस होगा, 23 को आपको अलॉटमेंट हो जाएगा सीट जहां भी होना है। उसके बाद 25 से 30 के बीच आप एडमिशन लेंगे और इस बीच आपको एडमिशन कर लेना है। ये बहुत बड़ा बिग अपडेट है दोस्तों। नहीं है तो मेरा चैनल को लाइक शेयर कीजिए और देखिए जो जिनका नहीं हुआ है वो भाग लीजिए। और सभी को प्यार भरा नमस्कार। नीट यूजी 2024 MBBS एडमिशन के लिए स्पेशल राउंड काउंसलिंग का शेड्यूल जारी, रिक्त सीटों पर मिलेगा प्रवेश। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने काउंसलिंग के स्पेशल वैकेंसी राउंड की घोषणा की है जिसमें रिक्त सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा। MBBS एडमिशन 2024 NEET UG special round counselling. देखिए नीट यूजी के स्कोर के जरिए MBBS की काउंसलिंग चल रही है। अब खाली पड़ी हुई सीटों के लिए स्पेशल राउंड काउंसलिंग की घोषणा की गई है। इस काउंसलिंग के जरिए खाली पड़ी MBBS की सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा। यह ऑल इंडिया पंद्रह फीसदी कोटा और स्टेट की पचासी फीसदी कोटा की काउंसलिंग होगी। एजुकेशन एक्सपर्ट परिजात मिश्रा ने बताया कि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए काउंसलिंग के स्पेशल वैकेंसी राउंड की घोषणा की है। यह ऑल इंडिया और स्टेट कोटा दोनों की काउंसलिंग अलग अलग आयोजित की जाएगी, जिसमें ऑल इंडिया काउंसलिंग में 20 से 30 नवंबर के बीच आयोजित होगी, जबकि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी 25 नवंबर को राज्यों के मेडिकल डेंटल काउंसलिंग बोर्ड की सीट शेयरिंग की जानकारी दे देगी। इसके बाद स्टेट की काउंसलिंग का शेड्यूल 25 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच हो जाएगी। परिजात मिश्रा ने बताया कि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी तो अपना पूरा शेड्यूल भी जारी कर दिया है, जिसके अनुसार 20 नवंबर से 21 नवंबर तक ऑनलाइन फीस डिपॉजिट की भी ऑनलाइन डिपॉजिट भी की जा सकेगी। पेमेंट जमा करने की फैसिलिटी 20 नवंबर सुबह 10 बजे से 21 नवंबर दोपहर 3 बजे तक होगी। इसके साथ ही चॉइस फिलिंग 20 से 22 नवंबर तक होगी। चॉइस फिलिंग 22 नवंबर को सुबह 8 बजे बंद हो जाएगी। इसके साथ चॉइस लॉकिंग की सुविधा 21 नवंबर रात 8 बजे से शुरू होगी, यानी 8 बजे रात से लेकर आपका 22 नवंबर का सुबह 8 बजे के बीच। वहीं 22 नवंबर को सुबह 8 बजे ऑटो लॉक चॉइस हो जाएगा। 22 नंबर को सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस होगा, जबकि 23 नंबर को सीट अलॉटमेंट हो जाएंगे। कैंडिडेट को रिपोर्टिंग और मिले हुए कॉलेजों में ज्वाइनिंग के लिए 25 से 30 नंबर तक समय दिया गया है। इन 6 दिनों में कैंडिडेट को रिपोर्टिंग करनी होगी। दोस्तों ये बहुत बड़ा बिग अपडेट जिसका कहीं नहीं हुआ अभी तक, ये स्पेशल राउंड है, छूटे हुए जो भी हैं, जो जिनका कहीं नहीं हुआ, सब टोटल डिटेल मिल जाए। चूँकि स्ट्रे राउंड जो हुआ उसमें बहुत लोग एडमिशन नहीं लिए और बहुत जगह तो जैसे राजस्थान में हुआ कि उन लोगों को 100 जो एडमिशन लिए थे उन लोगों का रद्द कर उनको निकाल दिया गया, तो ये भी कोर्ट के आदेश के अनुसार। जबकि कोर्ट को जब पता था या एडमिशन लेने वालों को पता था तो उन, उन लोगों को नहीं लेना चाहिए एडमिशन। उसी तरह तमिलनाडु में हुआ कि स्टे राउंड में लोग MBBS का 20 सीट छोड़ दिए, वो लोग एडमिशन ही नहीं लिए। अब उन लोग को दंड मिल गया कि अगला नीट जो 25 में होगा उसमें नहीं बैठेंगे, तो वो लोग तो कहीं का नहीं रहा। तो दोस्तों ये जो इस साल का नीट जो हुआ ये जो है थोड़ा सा विवादास्पद टाइप हो गया। तो दोस्तों नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर कीजिए और अपडेट लेते रहिए। जय हिंद, जोहार झारखंड।